Hey student, welcome once again to your online classes. बच्चे, इस वाले वीडियो में हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर नंबर 13, जहां पर हमें लाइंस और एंगल्स के बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन दिया गया है। ठीक है, तो ये वाला चैप्टर हम पढ़ेंगे, लेकिन हमेशा मैं एक्सरसाइज स्टार्ट करवाता था। इस वाले चैप्टर में हम एक काम करेंगे, पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखेंगे और उसके बाद फिर नेक्स्ट वीडियोस में आपको एक्सरसाइज बताऊंगा। ठीक है, क्योंकि एक इंट्रोडक्शन इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप इंट्रोडक्शन समझ गए ना तो एक्सरसाइज तो आप फिर चुटकी बजाते ही खुद से सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए हम थोड़ा सा इंट्रोडक्शन यहाँ पर यूज़ करते हैं, यानी कि इंट्रोडक्शन रीड करते हैं। और हमेशा की तरह आपको जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा ना, यानी कि एक्सरसाइज का, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप अपने सारे डाउट्स क्लियर कर लेना। यानी कि एक्सरसाइज का भी आपको सर्च करने का अलग से ज़रूरत नहीं है, वो आपको नीचे में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, तो आज स्टार्ट करते हैं। ये वाला हमारा थर्टीन चैप्टर में क्या है, सबसे पहला होता है एक सप्लीमेंट्री एंगल। तो सप्लीमेंट्री एंगल किसे कहते हैं? ऐसे दो एंगल जो आपस में मिल करके, यानी उन दोनों को अगर हम लोग प्लस करें और उसका आंसर कितना है 180 डिग्री आए, तो उसे हम क्या कहते हैं, सप्लीमेंट्री एंगल कहते हैं। जैसे कि एंगल नंबर ए 75 था, बी 105 था, इन दोनों को प्लस करोगे कितना आएगा, 180 आएगा। इसका मतलब कि एंगल ए और एंगल बी जो है ना वो आपस में सप्लीमेंट्री एंगल्स हैं। उसी की तरह सेम टू सेम होता है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का मतलब होता है कि ऐसे दो एंगल्स जिनको प्लस करने पर कितना है 90 डिग्री आ जाए, तो उनको फिर हम कहते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास 36 है और 54 है, तो इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना आएगा, 90 डिग्री आएगा। इसका मतलब कि ए और बी जो है, इन ये दोनों जो एंगल हैं ये आपस में कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं। अब आते हैं एडजेसेंट एंगल के बारे में। तो एडजेसेंट एंगल बस आप समझ लो, इसका ज़्यादा कुछ काम तो नहीं पड़ने वाला अपन को, लेकिन फिर भी आप समझ लो एडजेसेंट एंगल क्या होता है। जैसे एक एंगल के बगल में, एडजेसेंट का मतलब ही होता है अगल बगल, तो अगल बगल वाले जो एंगल होते हैं ना वो एडजेसेंट एंगल कहलाते हैं। बाकी डिटेल में डीपली यहाँ पर आप रीड कर सकते हैं। बेसिक चीज़ें जो है वो मैं आपको पहले बताते चलता हूँ। उसके बाद आते हैं linear pair of angle. Linear pair के बारे में अब क्या है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। लीनियर पेयर क्या होता है, तो देखो जब एक सीधी लाइन पे दो एंगल बनते हैं, ठीक है, ये देखो एक सीधी लाइन थी ए बी, इसमें एक लाइन ऐसे, ये जो सी हमारा, ये इस तरीके से एक लाइन आ गया, ठीक है। तब क्या हुआ, एक एंगल यहाँ पर बना और एक एंगल यहाँ पर बना। तो जब कभी भी किसी सीधी लाइन में एक एंगल बनते हैं, मतलब दो एंगल आपस में बनते हैं, तो उन दोनों का जो सम होता है ना वो 180 डिग्री होता है। जैसे अगर इस लाइन में अगर हम लोग एक सीधी लाइन है, ठीक है, इस तरीके से, इसमें जो एंगल बनेगा इस तरीके से इतना, ये एंगल कितना रहेगा, आप इससे मेजर भी कर सकते हो प्रोटेक्टर से, ये 180 डिग्री का ही होता है। तो उसी तरीके से कि एक सीधी लाइन पर जो भी एंगल बने, दो एंगल, ये देखो ऐसे यहाँ पर लाइन कट किया था, मान लो मैं थोड़ा सा इधर से कट कर देता हूँ, ऐसे कट कर देता हूँ, तो भी ये वाला एंगल इधर वाला और ये वाला एंगल इधर वाला, टोटल मिला करके 180 डिग्री ही बनेगा। तो लीनियर पेयर ऑफ एंगल जो होता है ना हमेशा 180 डिग्री बनाता है। ये जितना होगा और ये जितना होगा, इन दोनों को जब हम प्लस करेंगे आपस में तो 180 आएगा। Is that clear? अजय आगे रीड करते हैं। उसके बाद अब यहाँ पर आप समझो कि ये क्या दिया हुआ है हमें। अब देखो यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि सीधी लाइन है उसमें एक ऐसे एंगल जो बनता है वो 180 डिग्री का बनता है, ठीक है। तो अगर हम उसमें एक लाइन ऐसे बना दें तब क्या होगा कि ये और ये एंगल मिला करके 180 डिग्री बनेगा। अगर हम उसमें दूसरा भी एक लाइन और ऐसे बना देते हैं तब क्या होगा, ये तीनों जब ये, ये एंगल है, ये एंगल और ये एंगल है, ये तीनों भी क्या होंगे, तीनों मिला करके 180 डिग्री ही आएंगे। तो बस वही कह रहा है कि एक सीधी लाइन पर अगर तीन एंगल भी बनते हैं हमारे, जैसे यहाँ पर ये एंगल बना है हमारा ए ओ डी, उसके बाद ये डी ओ सी ये वाला एंगल बना है, फिर सी ओ बी ये वाला एंगल जो बना है, ये तीनों मिला करके जो होगा ना ये भी हमारा 180 डिग्री ही आएगा, क्योंकि ये एक सीधी लाइन पे है, ठीक है। उसके अलावा अगर एक पॉइंट पे चारों साइड से उसके एंगल बने हुए हों, ठीक है, यानी कि sum of all angles around a point, एक पॉइंट है उसके चारों साइड जो एंगल बनेंगे वो कितनी डिग्री के बनेंगे, वो 360 डिग्री के बनेंगे। जैसे ये हमारा पॉइंट है, इसके चारों साइड एकदम सर्कल एंगल, सर्कल एंगल कितने डिग्री का होता है, 360 का ही होता है। इसका मतलब कभी भी एक पॉइंट है उसके चारों साइड जो भी एंगल बने हैं, जैसे ये वाला एंगल, ये एंगल, यहाँ पर ये एंगल और ये एंगल, इन चारों को जब हम प्लस करेंगे, इनका सम निकालेंगे तो 360 डिग्री ही आएगा। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था यहाँ पर, ठीक है। आगे आ जाओ, देखो यहाँ पे ये तो हमारे एग्जाम्पल दिया हुआ है, एग्जाम्पल अभी हम नहीं सॉल्व करेंगे, डायरेक्ट हम एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। फिर भी कुछ जो भी बच गए हैं यहाँ पर इंट्रोडक्शन वो मैं आपको दे देता हूँ। ये लास्ट है हमारा, क्या बच गया हमारे पास, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, ठीक है। वर्टिकली अपोजिट एंगल मतलब कि, कि ऐसे एंगल जो आपस में अपोजिट साइड में हो, जैसे कि यहाँ पर जो एंगल बन रहा है ये वाला, ठीक है, और उसके अपोजिट में कौन सा बन रहा है, ये वाला बन रहा है, तो ये दोनों हमेशा क्या होंगे पता है, आपस में इक्वल होंगे। उसी तरीके से यहाँ पर जो एंगल बन रहा है ये वाला और इधर में जो एंगल बन रहा है ये वाला, ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स कहलाते हैं। इसको प्रूव करके यहाँ पर पूरा लंबा चौड़ा दिखाया गया है, इतने का जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखना कि वर्टिकली अपोजिट जो एंगल होते हैं ना वो आपस में इक्वल होते हैं, ठीक है। जैसे कि हमारा ए ओ सी जो है वो डी ओ बी के इक्वल में होगा, ए ओ डी जो ये वाला एंगल बन रहा है वो सी ओ बी के इक्वल में होगा, ये दोनों इक्वल, ये दोनों इक्वल होंगे। वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हमेशा इक्वल होते हैं, ये सब भी आगे में जरूरत पड़ेगा ना, इसलिए आपको ध्यान में रखना जरूरी है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आपको एक और चीज़ ध्यान दो कि ये जो हमारी लाइन है इसमें इधर जो एंगल बना और इधर जो एंगल बना, तो अगर इसको हम थोड़ा सा ऐसे घुमा दें तो ये एक सीधी लाइन है और ये सीधी लाइन में दो एंगल बन रहे हैं, तो ये लीनियर पेयर भी है, यानी कि इन दोनों को अगर हम लोग प्लस करेंगे ना तो हमारा 180 डिग्री आएगा। ये भी एक छोटा सा यहाँ पर हिंट छुपा हुआ था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा 5 मिनट का वीडियो, इंट्रोडक्शन मैंने यहाँ पर आपको बता दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर मैं अब एक्सरसाइज है जो है ना उनको आपको सॉल्व करना सिखा दूंगा, ठीक है। उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो अभी थोड़ा सा आप वेट करोगे ना तो एक विंडो ओपन होता है हर वीडियो के लास्ट में मेरे, वहाँ पर आपको नेक्स्ट वीडियो का जो आ, क्या बोल सकते हो आप थंबनेल जो होगा वो दिख जाएगा, उसमें क्लिक करना तो आप सीधे नेक्स्ट वीडियो में पहुँच जाना। और राइट साइड में जो रहेगा वो प्लेलिस्ट का रहेगा, उसमें क्लिक करना तो सारे जो इस चैप्टर के वीडियो रहेंगे कंप्लीट वीडियोस, इंट्रोडक्शन से लेकर के नेक्स्ट जितने भी वीडियो मैं बनाऊंगा उन सभी का आपको वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू फॉर वॉचिंग।